Dr mp Singh आप सभी का स्वागत करता हूँ। साथियों, लोकतंत्र की मजबूती के लिए वोटर्स का जागरूक होना बहुत ज़रूरी है। पूरे भारतवर्ष में 95 करोड़ के आसपास वोटर्स हैं तथा 10 लाख के करीब पोलिंग स्टेशन हैं और इन सभी पर मैन पावर जो पोलिंग कराती है एक करोड़ के आसपास लगती है। इसमें हजारों प्रत्याशी अपने भाग्य की आजमाइश करते हैं, लेकिन साथियों यह सब किस पर निर्भर करता है? यह सब करता है आपके अंगूठे की ताकत पर, आपकी वोट पर। यदि आप जागरूक हैं तो आप सच्चे और अच्छे इंसान को वोट देंगे। आप यदि जागरूक नहीं हैं तो धर्म, जाति, पैसा के प्रलोभन में किसी भी गलत आदमी को आप वोट दे देते हैं। साथियों, वोटर 18 साल से लेकर के 110-115 साल तक का होता है। इसमें मेल, फीमेल, युवा, बुजुर्ग, दिव्यांग, किसान, सरकारी कर्मचारी, अधिकारी, ये सभी शामिल होते हैं। कुछ लोग सेना में काम कर रहे होते हैं, कुछ लोग पहाड़ों पर काम कर रहे होते हैं, कुछ खेतों में और खलिहानों में काम कर रहे होते हैं, कुछ झोपड़ी में रह रहे होते हैं तो कुछ महलों में रह रहे होते हैं। लेकिन लोग कितने वोट डालने जाते हैं? 55 से 60 करोड़ लोग ही वोटिंग करते हैं। कुछ लोग अपनी एसी कमरों में, एसी ऑफिसों में आराम करते रहते हैं, वोट डालने के लिए नहीं जाते हैं। साथियों, जब वो जो लोग वोट डालने के लिए नहीं जाते हैं वही सरकार पर आरोप और प्रत्यारोप लगाते हैं। यदि आप जागरूक हैं, आपके क्षेत्र में चुनाव लड़ने वाला प्रत्याशी यदि क्रिमिनल बैकग्राउंड का है तो आप जिला निर्वाचन आयोग या राज्य निर्वाचन आयोग या भारत चुनाव आयोग को उसकी सूचना दे सकते हैं।
यदि कोई धन का दुरुपयोग कर रहा है, किसी कॉलोनी में साड़ी बांट रहा है, पैसे बांट रहा है, शराब बांट रहा है, तो उसके लिए भी आप ही सूचना देंगे। निर्वाचन आयोग को कुछ पता नहीं होता। निर्वाचन आयोग की आंख, नाक और कान जब आप लोग बन जाते हैं तो आप ही बताते हैं कि फलाने सार्वजनिक स्थान पर इसका होर्डिंग लगा हुआ है, इसकी इतनी गाड़ियां बिना परमिशन के चल रही हैं, यह इतनी सुविधाएं रात को दो बजे तीन बजे लोगों को पहुंचा रहा है। यदि आप इसमें अलर्ट हो जाते हैं, आप जागरूक हो जाते हैं, आप जिला निर्वाचन और राज्य निर्वाचन की आंख नाक कान बन जाते हैं, तो सही प्रत्याशी जीत की दौड़ में आ जाता है। और यदि आप जागरूक नहीं हैं, वोट डालने के लिए यदि झुग्गी झोपड़ी और इस्लाम बस्ती के लोग ही जा रहे हैं या अनपढ़ लोगों को शराब पिला करके ही उनको जबरदस्ती लेकर जाया जा रहा है, तो आप लोगों का महत्व क्या रह जाता है? इस लोकतंत्र को मजबूत आप कैसे बनाएंगे? आप यदि जिम्मेदारी नहीं निभाएंगे तो लोकतंत्र खतरे में पड़ जाएगा। आपको सजग रहना है, आपने अधिक से अधिक वोट डालने के लिए जाना है। जो हमारे समाज के स्वयं सेवक हैं, जो 18 साल से कम उम्र के बच्चे हैं, जो एनसीसी एनएसएस में पढ़ाई कर रहे हैं, वह विद्यार्थी अपनी सेवाएं दें, घरों में से उन बुजुर्गों को लेकर के जाएं। जो दिव्यांग लोग हैं, जो चल नहीं सकते हैं, उनको व्हील चेयर की व्यवस्था कराएं। जिनको आप मोटरसाइकिल स्कूटर पर लेकर के जा सकते हो, उनको मोटरसाइकिल स्कूटर पर लेकर के जाएं। जो हमारे बुजुर्ग हैं, पूजनीय वंदनीय हैं, जिनकी उम्र सौ साल से ज़्यादा हो गई है, वो अपना इसी ऐप के द्वारा अपने वहीं से पोलिंग करें। और यदि अब तो चुनाव आयोग ने बहुत अच्छा कर दिया है कि यदि कोई प्रत्याशी को किसी प्रकार की जानकारी लेनी है तो सुविधा ऐप पर वह अपनी बात को लिखकर जानकारी ले सकते हैं। कहाँ पर फार्म भरा जाएगा, कौन सा फार्म भरा जाएगा, कब उसकी डेट होगी, कब नाम वापस लिया जाएगा, कितनी गाड़ियों का रजिस्ट्रेशन होगा, कहाँ से उन गाड़ियों का रजिस्ट्रेशन किया जाएगा, कहाँ से पंपलेट और होर्डिंग्स की परमिशन होगी, उसकी कौन सी कमेटी होगी, और मुझे यदि कोई ज़रूरत है, मुझे व्हील चेयर चाहिए या मुझे कोई और सुविधा चाहिए तो मैं उस पर लिख सकता हूँ। आज ज़्यादा चक्कर लगाने की जरूरत नहीं है। युग बदल चुका है और इस युग बदलने में आपको इलेक्ट्रॉनिक और इस डिवाइस का यूज करना आना चाहिए, प्रयोग करना चा-, आना चाहिए। साथियों, इसमें एक स्वीप होता है, systematic voters electoral education programme. इसमें सारी जानकारी हर स्कूल कॉलेज में दी जाती है, वोटें बनवाई जाती हैं ताकि सही वोटर लिस्ट तैयार हो सके, गलत वोटर लिस्ट नहीं हो, क्योंकि गलत वोटर लिस्ट के द्वारा विवाद पैदा हो जाते हैं या कई मीडिया के लोग जब वो गलत खबर डाल देते हैं तो उससे भी विवाद पैदा हो जाते हैं। साथियों, आप समाज के लोग हैं, जन भागीदारी के बिना कुछ भी संभव नहीं है। यदि आपकी सही भागीदारी मिल जाती है और सही आप नैतिक जिम्मेदारी निभाते हो तो लोकतंत्र आप जैसा चाहते हो वैसा लोकतंत्र आपको मिल जाएगा। अन्यथा आप किसी में कमी बाद में निकालते रहें, क्योंकि वहां पर आप कसूरवार हैं, आप वोट डालने के लिए नहीं गए, आपने अपनी वोट को नहीं बनवाया। अब तो चुनाव आयोग के द्वारा सत्रह साल के जो विद्यार्थी होते हैं वह भी फॉर्म भर देते हैं और जब वो अट्ठारह साल के हो जाते हैं तो उनका चुनाव का जो कार्ड है वो घर पर आ जाता है। पहले बहन बेटियां अपनी वोट नहीं बनवाती थीं, यही होता था कि पराए घर पे जाएगी वहां पर ये वोट बनवा लेंगे। लेकिन आज की जो हमारी बहन बेटियां पढ़ी लिखी हैं वो जागरूक हो गई हैं और जो समझदार हैं, जो इस लोकतंत्र को मजबूत बनाना चाहती हैं, वह इसको एक पर्व के रूप में मनाती हैं। और पहले भी महिलाएं गाते हुए, बहुत सारी महिलाएं इकट्ठी हो जाती थीं, गाते हुए जाती थीं। लेकिन साथियों, चुनाव आयोग इसको पारदर्शिता के रूप में करने जा रहा है, जिसमें आपकी भागीदारी बहुत जरूरी है। आप यदि किसी व्यक्ति की सही सूचना यदि देते हैं, किसी के यहाँ पर वो बिना परमिशन के होर्डिंग लगाता है या कहीं पर ज़्यादा अपना प्रचार प्रसार करता है या केवल ऑपरेटर, मॉल वाले और जो सिनेमा घर होते हैं वह यदि किसी दबाव प्रभाव में आकर के उसका चुनाव का प्रचार करते हैं, तो जब तक आप नहीं बताओगे, जब तक आप उसकी साक्ष्य नहीं दोगे, तब तक चुनाव आयोग को पता नहीं चलेगा। चुनाव आयोग को बताने वाले आप हैं और चुनाव में पारदर्शिता लाने वाले आप हैं। आप यदि सही हैं तो यह लोकतंत्र मजबूत रहेगा। साथियों, इन बातों के साथ में मैं आपका धन्यवाद करता हूं, आपको साधुवाद देता हूं, आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। अपनी जिम्मेदारी को निभाएं और चुनाव आयोग की कान नाक आंख बने। जो गलत व्यक्ति है उसकी सूचना दें और जो सही व्यक्ति है उसके साथ में हो जाएं। इन सब बातों के साथ आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आभार।